ये क्लिप देख के बच्चों आप परेशान मत होइएगा, क्योंकि ये हमारे आज के टॉपिक से कनेक्टेड है। तो पहला ये बताइए कि क्या कभी आपने किसी सुपर हीरो की कोई मूवी देखी है? तो हाँ, आपने ज़रूर देखा होगा कि उस मूवी का जो हीरो होता है वो जब किसी मिशन के लिए निकलता है या किसी टास्क के लिए निकलता है तो वो हमेशा मास्क लगा लेता है। मास्क लगा के हीरो अपने आप को बचाता है, प्रोटेक्ट करता है, क्योंकि मास्क लगाने से वो पुलिस और विलेन से बच जाता है, क्योंकि अगर विलेन ने उसको पहचान लिया तो वो उसको मार डालेगा, उठा ले जाएगा उसको। कुछ ऐसा ही हमारी Chemistry में भी होता है, जहाँ पे हम लोगों को डिज़ायरेबल प्रोडक्ट बनाने के लिए किसी खास फंक्शनल ग्रुप को प्रोटेक्ट करना होता है, मास्क करना होता है। कैसे? तो आइए जानते हैं कैसे होती है प्रोटेक्शन।
जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग। बच्चों बहुत दिनों से आपकी रिक्वेस्ट आ रही थी कि sir protection of functional group के लिए कुछ कीजिए, तो आइए हम लेके आए हैं आज protection of functional group. इसको मास्किंग ऑफ फंक्शनल ग्रुप भी कहते हैं। मास्किंग या प्रोटेक्शन ऑफ फंक्शनल ग्रुप करने से पहले एक छोटी सी सिंथेटिक प्रॉब्लम है बच्चों, मेरी थोड़ी हेल्प कीजिए। आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे मेरे पास एक डाई ओल है, डाई ओल को मुझे इस टारगेट मॉलिक्यूल में कन्वर्ट करना है। तो बताइए मैं कौन सी कंडीशन यहाँ पे अप्लाई करूँ। तो इस कंडीशन में कोई भी बच्चा बोल सकता है कि सर यहाँ पे ऑक्सीडेशन कर दीजिए, जिससे हमारा जो है कीटोनिक ग्रुप इंट्रोड्यूस हो जाएगा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जैसे ही यहाँ पे आप ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेके आएंगे, दोनों एल्कोहलिक ग्रुप, दोनों OH ग्रुप जो हैं वो ऑक्सीडाइज हो जाएंगे। कुछ इस तरीके से चाहिए था ये और बना ये, तो ये तो प्रॉब्लम हो जाएगी बच्चों। तो मेरा जो सिंथेसिस है, मेरी जो रिएक्शन है वो तो फेल हो जाएगी। तो मुझे टारगेट मॉलिक्यूल ये चाहिए, ये नहीं चाहिए। अभी एक दूसरी प्रॉब्लम है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मुझे ये टारगेट मॉलिक्यूल चाहिए इस स्टार्टिंग मटेरियल से, तो सर कैसे बनेगा? तो सर सिंपल सा फंडा है कि आप इसकी ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से रिएक्शन कराएंगे तो आपको एक कंपाउंड मिल जाएगा। लेकिन बंधु ग्रिग्नार्ड रिएजेंट लगाने पर कंपाउंड कुछ ऐसे बनते हैं, और इसके अंदर अगर परसेंटेज यील्ड देखी जाए तो बावन परसेंट तो ये बनता है और अड़तालीस परसेंट कंपाउंड मेरा डिजायर्ड या टारगेट मॉलिक्यूल बनता है। तो बताइए कि क्या ये रिएक्शन यूजफुल रहेगी? सर बनाना चाहिए था हमको मैक्सिमम टारगेट मॉलिक्यूल ये वाला प्रोडक्ट, लेकिन बन गया ये वाला। ये मेजर है और ये माइनर है। तो जब ये माइनर बना है हमारा तो ये रिएक्शन किस काम की? ये सिंथेसिस तो बेकार हो गया है क्योंकि इसमें यील्ड हमारी कम आ रही है। तो सर आपने देखा पहला एग्जाम्पल और दूसरे एग्जाम्पल में जो हमको टारगेट मॉलिक्यूल चाहिए तो वो हमको नहीं मिल पा रहे हैं, बल्कि हमें दूसरा अनडिजायर्ड प्रोडक्ट ज़्यादा मिल रहा है डिजायर्ड के कंपैरिजन में। ऐसी प्रॉब्लम अक्सर मल्टी स्टेप सिंथेसिस में आती हैं। आप देखेंगे कि जो नेचुरल प्रोडक्ट्स के सिंथेसिस होते हैं, एंटीबायोटिक्स बनाना है, अमीनो एसिड बनाना है, आपको एंटीबायोटिक्स बनाना है, कार्बोहाइड्रेट बनाना है, तो वहाँ पर ऐसी प्रॉब्लम अक्सर साइंटिस्ट लोगों को आती है।
अब ये बताइए कि सर अब क्या करें?
तो ऐसी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट किया जाता है फंक्शनल ग्रुप को ब्लॉक करके या उनकी मास्किंग करके।
आइए जानते हैं कि protection of functional group को डिफाइन कैसे करेंगे।
Protection of functional group is the molecular framework which applied onto a specific functional group in any polyfunctional molecule or structure to block its reactivity in a multi-step reaction. बच्चों आपने देखा कि जब किसी कंपाउंड के अंदर एक से ज़्यादा फंक्शनल ग्रुप होते हैं तो वो स्ट्रक्चर या मॉलिक्यूल कहलाता है पॉलीफंक्शनल स्ट्रक्चर या मॉलिक्यूल। अब इस पॉलीफंक्शनल मॉलिक्यूल को या स्ट्रक्चर के ऊपर जब आप रिएक्शन कंडीशन अप्लाई करते हैं तो अक्सर वहां पर ये एक प्रॉब्लम आती है कि एक से ज़्यादा फंक्शनल ग्रुप पर रिएक्शन हो जाती है, और जब एक से ज़्यादा फंक्शनल ग्रुप पर रिएक्शन होगी तो अक्सर आपके जो प्रोडक्ट बनते हैं वो अनवांटेड ज़्यादा बन जाते हैं than that of target molecule. यानी कि चाहिए था हमको जो प्रोडक्ट वो मिलेगा कम और जो नहीं चाहिए था वो मिलेगा ज़्यादा। जैसा कि आपने ऊपर देखा इस कंपाउंड को यहाँ पे दो OH ग्रुप आप देख पा रहे हैं, तो ये एग्जांपल है पॉलीफंक्शनल का, क्योंकि यहाँ पर एक से ज़्यादा फंक्शनल ग्रुप है। जब आप इसका ऑक्सीडेशन किए थे तो आपने देखा था कि दोनों OH ग्रुप ऑक्सीडाइज हो गए थे। तो ऐसी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए क्या किया जाता है कि पॉलीफंक्शनल ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर जिस फंक्शनल ग्रुप के चांसेस रहते हैं कि वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करेगा उसको हम लोग ब्लॉक कर देते हैं। ये बात करते हैं कि मास्किंग या प्रोटेक्शन की जरूरत क्यों पड़ती है। To prepare desired or targeted molecule in higher yield during a multi-step synthesis. अभी डिफाइन किया था आपको कि जो मल्टी स्टेप रिएक्शंस होती है वहां पे टारगेट मॉलिक्यूल को ज़्यादा बनाने के लिए हम लोगों को वहां पे पॉलीफंक्शनल मॉलिक्यूल या स्ट्रक्चर में फंक्शनल ग्रुप की प्रोटेक्शन या मास्किंग करने की जरूरत पड़ती है, नहीं तो अनवांटेड ज़्यादा बन जाएगा और वांटेड टारगेट मॉलिक्यूल कम बनेगा। जैसे ऊपर वाली रिएक्शन के अंदर हमको चाहिए था ये वाला जिसकी यील्ड हमको मिलती है अड़तालीस परसेंट और जो हमको नहीं चाहिए था उसकी यील्ड मिलती है बावन परसेंट। तो आप देख पा रहे हैं कि टारगेट मॉलिक्यूल जो है डिजायर्ड प्रोडक्ट जो है वो कम बन रहा है then that of undesired. तो इसलिए हमको यहाँ पे मास्किंग या protection of functional group use करना पड़ेगा। Masking is used frequently in synthesis of amino acids, peptides, antibiotics, carbohydrates etcetera. बात करते हैं qualities of good protective group in multi step synthesis की। जिस ग्रुप का प्रोटेक्शन करने वाले हैं उसके लिए जो Protective group आएगा वो कैसा होना चाहिए। It should be easily and selectively introduced to the desired functional group in polyfunctional molecule.
Protective group ऐसा होना चाहिए कि जब आप पॉलीफंक्शनल कंपाउंड में उसे यूज़ करें तो वो जिस फंक्शनल ग्रुप पे आप चाहते हैं उसी को ब्लॉक करे और बाकी फंक्शनल ग्रुप को वो ब्लॉक ना करे।
जैसे कि आपने स्टार्टिंग में डिस्कस किया था, हमको केवल ऑक्सीडेशन इस वाले फंक्शनल, इस वाले अल्कोहलिक ग्रुप पर ही चाहिए, ये वाला ऑक्सीडाइज होना नहीं चाहिए। तो हम लोग यहाँ पे जो Protective group लेके आएंगे वो इस वाले OH के लिए लेके आएंगे, इस वाले के लिए नहीं। आप देख सकते हैं कि प्राइमरी अल्कोहलिक है ग्रुप है और ये हमारा सेकेंडरी अल्कोहलिक ग्रुप है। तो यहाँ पे हम लोग ऐसा Protective group लेके आएंगे जो केवल प्राइमरी पे रिएक्ट करे, सेकेंडरी पे रिएक्ट ना करे। Masking of functional group should be stable under the reaction condition used. बच्चों Protective group यहाँ पर ऐसा होना चाहिए कि जब आप ब्लॉक करने के बाद उस कंपाउंड को केमिकल रिएक्शंस में यूज करें तो वो वाला जो यहाँ पे आपने ब्लॉकिंग किया हुआ है, मास्क किया हुआ है, जो फंक्शनल ग्रुप ब्लॉक किया हुआ है उस पर कोई असर ना पड़े। It should be easily removable under milder condition when needed. और जब आपका रिएक्शन पूरा हो जाए तो ये protective functional group milder condition लगाने से इजीली हट जाना चाहिए। ऐसा ना हो कि सर रिएक्शन तो पूरा हो गया लेकिन जो आपका Protective group है वो वहां से अलग ही नहीं हो रहा है। Protective group in organic synthesis, sir कहाँ कहाँ पर प्रोटेक्शन की जरूरत पड़ती है? तो बच्चों अल्कोहल में OH ग्रुप, एल्डिहाइड में C H O group, ketones में ये C double bond O, carboxylic acid में C O H और एमीन में N H two group. ये फंक्शनल ग्रुप जो होते हैं ये ब्लॉक किए जाते हैं, मास्क किए जाते हैं ताकि हमारा डिजायर्ड या टारगेट मॉलिक्यूल हायर यील्ड में बन सके। Let's sort out issue. बच्चों हम लोग काम करते हैं कि जो हमारी स्टार्टिंग की प्रॉब्लम थी जिसके अंदर डाईओल था, तो वो वाला हम क्वेश्चन दोबारा लेते हैं। ये हमारा स्टार्टिंग डाईओल था, तो इसमें हमने क्या किया, protection of functional group किया। तो यहाँ पे हम लोगों को ये वाले पे रिएक्शन चाहिए, इस वाले पर नहीं चाहिए। ये प्राइमरी है, ये सेकेंडरी अल्कोहलिक ग्रुप है। तो हम लोग यहाँ पे ऐसा रिएजेंट लेके आएंगे जो केवल प्राइमरी अल्कोहलिक ग्रुप पर रिएक्शन करे और इसको ब्लॉक करे। तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ हमने इसकी प्रोटेक्शन या ब्लॉकिंग या मास्किंग को ओ पी जी से दिखाया हुआ है और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हमने ऑक्सीडेशन कर दिया है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर ब्लॉकिंग या मास्किंग करने से ये वाला जो अल्कोहलिक ग्रुप है ऑक्सीडेशन करने पर ये इसके अंदर कोई चेंज नहीं आता है, ये ऑक्सीडाइज नहीं होता है। तो यहाँ पे सेकेंडरी OH ग्रुप ही ऑक्सीडाइज हो पाता है क्योंकि ये एक्टिव है और ये इनएक्टिव हो चुका है ब्लॉकिंग करने की वजह से या मास्किंग करने की वजह से। नेक्स्ट स्टेप में हमने डी प्रोटेक्शन कर दिया है फंक्शनल ग्रुप का। यहाँ पे जो हमने ब्लॉकिंग की थी वो ब्लॉकिंग को अनब्लॉक कर देंगे। यहाँ पर माइल्डर कंडीशन लगाते ही ये वाला जो हमारा ब्लॉक OH ग्रुप था ये हमारा इजीली अवेलेबल हो जाएगा, रिप्रोड्यूस हो जाएगा। तो आप देखिए ये हमारा टारगेट मॉलिक्यूल इजीली बन गया है जो पहले पॉसिबल नहीं लग रहा था।
बच्चों ऐसे बहुत सारे मल्टी स्टेप ऑर्गेनिक सिंथेसिस में जहां पर एक से ज़्यादा फंक्शनल ग्रुप होते हैं और उन सब पर रिएक्शन जाने के चांसेस रहते हैं, जिससे हमारे टारगेट मॉलिक्यूल की यील्ड घट जाती है। इसको बढ़ाने के लिए हम लोग वहां पे अनवांटेड फंक्शनल ग्रुप को ब्लॉक कर देते हैं, जिससे केवल डिजायर्ड फंक्शनल ग्रुप पर ही रिएक्शन होती है और हमारा टारगेट मॉलिक्यूल हायर यील्ड में बन जाता है। बच्चों ये कंडीशन बिल्कुल वैसे ही है जैसे आपने देखा था कि सुपर हीरो की मूवीज में विलेन से बचने के लिए जो हमारा हीरो होता है वो मास्क की हेल्प लेता है। तो यहाँ पर हम लोगों को इस OH ग्रुप को बचाना था इस विलेन से। विलेन हमारा यहाँ पे केमिकल कंडीशन या रिएजेंट होता है, तो इससे बचाने के लिए हम अपने हीरो का चेहरा ढक देते हैं और बाद में रिएक्शन पूरा होने के बाद वो उसका चेहरे से मास्क को उतार देते हैं। क्लियर है आपको? तो ये कहलाता है हमारा protection of functional group.